लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट अपडेजु वे जो करें तमाम सबूत और गवा के बायन को मद्द नज़र रखते हुए यह अदालत इस नतीजे पर पहुंची है कि मुल्जिम करनल सिंग पर जो इल्जाम लगाया गया है वो सही है लहाज़ा यह अदालत इसे मुझरिम करार देते हुए ताजिरात हिंद जिरे दफ़ा 302 की तहद सजा ए मौत का हुक्म देती है To be hanged till death वकील सहाब आपने हमारे बेटे के हत्यारे करनल सिंग को फासी की सजा दिलवा कर हमबर बड़ा एसान किया है हमने तो आपकी फीज भी नहीं दी माजी मुझे फीज की कोई ज़रूरत नहीं है मुझे तो खुशी सिर्फ इस बात की है कि मैंने आप लोगों को इंसाफ दिलवाया वाकई आप दानवीर है अज़ा नमस्तोश्कार डैडी आपको सब दानवीर क्यों कहते है बिटे दानवीर तब कहराता है आदमी जब अपनी भूक प्यास भुलाकर अपनी खुशियां अपना सब कुछ दूसरों को दान कर देता है तो फिर मैं भी दानवीर हूँ वो कैसे? क्योंकि मैं भी अपने भाई बेहन को चौकले देता हूँ बिटे आज हम तुभारी वज़े से एकिस जीते हैं इसलिए हम तुमें अपना ये लॉकेट तोफ़े में देते हैं ये लो थांक्यू बेडी पिता जी पिता कल मुझे फांसी हो जाएगी उसका घब नहीं है मुझे लेकिन अगर तुने उस वकील सिरी वास्तव को और उसके सारे खांदान को मौत के घाट नहीं उतारा तो मेरी आत्मा भटकती रहेगी तुझे कसम है मेरी उस सारे खांदान को मिता देना मुझे कसम है पिता जी मैं उसके खांदान को तबाहों पर बात कर दूँगा शबश शबश क्या बात है क्या हुआ वकील सहाब बहुत ही अच्छे आदमी थे कल रात उन्हें दिल का दौरा पड़ा और वो चल बसे अराम सादा मेरे मारने से पहले ही मर गया सार उसकी बच्चे भी जिन्दा है नहीं बच्चों को मैं मात नहीं मात से पी पतर सिंदकी तुमको तुम्हारे पिता दान किया करते थे, पैसे बाटा करते थे, नतीजा क्या निकला, करजा इतना बढ़ गया, कि ये घर उन्हें बेचना पड़ा, अब मैंने ये घर खरीद लिया है, अब तुम कोई और आस्ता ढूंडो, जो लो तुम्हारे खर्चे के लिए मुझे भीक नहीं चाहिए, अगर आज मैंने हाथ पहला दिये, तो जिन्दकी भर हाथ पहलाता रहूँगा, मुझे बिकारी नहीं बनना, मुझे अपने पिता की तरह बनना है, चलो मुन्नी सर, ये काम तो मैंने कर दिया, उसके बच्चों को घर से बेघर कर दिया, अब मेरे लिए क्या हुकुम है, सर, अभी कुछ नहीं करना है, सिर्फ दूर से बैठ कर उनकी बर्बादी का तमाशा देखना है दॉक्टर साहब, मेरे बच्चे को बच्चा लीजिए, वहीं तो कह रहा हूँ कि बच्चा बच जाएगा, इसका फॉरन आपरेशन करना पड़ेगा, दो हज़ार रुप्या खचा आएगा, दो हज़ार रुप्या कहां से लाँगी मैं गरीब औरत, तो फिर बच्चा मर ज बच्चा लीजिए, बेटा, तु सच मुझ दानवीर हो, हैं, ये पांच रुपे कम है, भईया वाज में ले ले ना पांच रुपे, हमको अभी राशन दे दो, चावल का दाना नहीं है घर के अंदर, बच्चे भूखे मर जाएगे, ये धरम शाला नहीं है, बच्चे बच पांच रुपे लेकर आओ, बाद में चाब ले जारा, जोड़ता हूं पांओ परता हूं भईया, भईया दे दो ना, अगर आपको तकलीफ है, तो आप दे दो उनके पांच रुपे, ये नहीं दोंगा, मेरी बीबी मारेगी, तु चुप रहो, सेट जी, मेरी मजदूरी के पंद्रा रुपे में इसे पांच रुपे काटकर इनको दे दीजिए, तेरे पांच रुपे इसे दे दूँ, जी, ठीक है, चाब चाब ले लो, बेटा शुखी रहो फांच में आढब लंदू रहो फांच रहो अच्प रहो रानाची, वीजे में आये थे? जीव अब यह आए थे भगवान के दर्शन करके चले गए सलाप चाचा सलाम बेटा सलाम जीती रहो चाचा बहिया का है? वो आरके श्पताल गिया है एक औरत को लेका उसको बच्चा होने वाला था अफो क्यों क्या हुआ बेटा? बहिया ने अभी तक खाना भी नहीं खाया बेटा तुम आरके श्पताल चली जाओ तुम्हारा भीया तुम्हारा भीया तुम्हाही मिल जाएगा तू क्या समझती थी तेरे मैके चले जाने से मुझे पता नहीं चलेगा और तू चुप चाप अपने यार की इस नाजाएज अउलाद को जनम देदेगी ये किसी और का बच्चा नहीं है आपका बच्चा है हमारा बच्चा है अरगेस नहीं हराम साधी मैं इस बच्चे को पैदा नहीं होने दूँगा हाट जलील तुझ जसे शक्की इंसानों नहीं औरतों के जिंदेगी जहर बनाती है एए तू कौन होता है हमारे जाती मामले में दखल देने वाला सुनिये फिगर मत किजिप सब ठीक हो जागा जाए ले जाए विजये बेता दूसरों के लिए अपनी चान पे खेलना चोड़ दो बेता अगर तुमें कुछ हो गया तो अपने लिए जीना सीखो बेता और चीने के लिए खाना जरूरी है सुदा की बच्ची तुमें क्यों भईया मा होथी तो ऐसे केदी ना यह बात तो सहीए तो मा की बात मानो और चलो मेरे साथ घर चलो ना भईया ने तो मेरा तत जतन से बना खाना ठल्ड़ा हो जाएगा चलो मेरी मा चलो अरी बहना आज तुने धंदे का कभाड़ा कर दिया देख़ भया, जैसे पैसे कमाने का एक वक्त होता है, मैं से खाने का भी एक वक्त होता है. चुपचाब काया! तुने खाया? ह। आई नदर चू नमब नू मतलब? बिग ब्रेदर नमब वन, स्मॉल ब्रेदर नमब चू, ए고 श्भूर आफेशेक यह अंतर waits стал above 3 कि ऐसे गूर के क्यों देख रहे हैं मुझे खरसंसार उपकार खुद्दार और इन सब के इंटर्वल में कद्दार देख रहे हूं क्या मतलब मतलब यह कि इन सब फिल्मों में बड़ा भाई अपने आपको मिटा कर छोटे भाई को पड़ा लिखा कर पाल पोस कर एक काबल इं मुन्नी तो अपने होश की दवा करां यह मेरे भाईया नहीं मेरे माँ बाप और भगवान भी है जड़ा मुझे आई इसका एक्जाम तो पास करने दो फिर देखो मैं भाईया के लिए क्या क्या करता हूं वक्त से पहले दावे ना करो छोटे भाईया वक्त दावे को पलट विजे बाबू जिन से आपने सुधा के रिष्टे की बात करवाई थी वो लोग लड़की देखने के लिए आ रहे हैं जी क्या है मिस्टू जी अच्छा आपको भी बता लग गया मेरी शादी होने वाली है अच्छा ये बताईए आप ये सब मेरे बारे में कैसे जान लेते हैं ऐसी कौन सी शक्ती है आपके पास मुझे तो लगता है पिछले जनम में तु जरूर मेरा भाई रहा होगा जिस रिष्टे को इस जनम में भी निवा रहा है है ना चाचा आओ विजय बेटा आओ आपके किवाए फूरे 250 रुपे विजय बेटा दिन रात खून पसीना एक करके महिने से पैसा कमाते हो और शाम को आकर मेरे पास जमा कर देते हो पर आज तो मैं पूछ करी रहूंगा ये सब क्यों किसके लिए अरे चाचा मुन्नी की शादी नहीं करनी है तुम्हारे पास जो पैसे जमा है ना उन्हीं से तो मुन्नी की शादी करूं ना शाबाश बेटा शाबाश जानते हो थोड़ा थोड़ा करके एक लाख नो हजार रुपया जमा हो गया है मैं तो खुदा से दूआ करता हूं कि हर घर में ऐसा बेटा पैदा हो अपने आपको तालीम से महरूम रखकर खुदन पढ़ रहा लेकिन भाय की पढ़ाई में कोई कसर नहीं छोड़ी और अब अपना पेट काट कर बेहन की शादी की तयारी कर रहा है अ बेटा एक बात मेरी भी माल दे अपना भी ख्याल अखा कर बेटा चचा सब ठीक हो जाए मेरी चिलता मत करो या अला तुही निगेवान है इसका हुआ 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 मेडम आपने क्या बढ़िया शौट दिया है गुड थैंक यू इस एड फिल्म को देखकर औरतें यही चाको खरीदेंगे थैंक यू सब एक सौ रुपे देंगी नहीं भाई साब जी एक पचास रुपे देंगे हुमार रवाज पैसे नहीं है पापा यह क्या कर रहे हैं आप अरे अगर तुम नहीं देगी तो दूसरों से ही मांगना पड़ेगा मैं पैसे दू था कि आप शराब पी जाए अरे शराब पीरों कुछ चोड़ी दोड़ी कर रहा हुमार आपको आपको शरम नहीं आती नहीं आती तरह वाद दिये तो पैसे दे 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 ला लानत है मेरी प्यारी बेटी बागवान साब को ऐसी बेटी दे अरे कोई आटो और टैक्सी भी नहीं है अरे बचाओ कोई बचाओ अरे बच्चे को बचाओ अरे कोई है देखो तो अरे हेल्प प्लीज हेल्प अरे कोई है बचाओ बच्चे कोई है बचाओ अरे कोई है बचाओ भगवानी ये जिसम सिर्फ सजने सबाने के लिए नहीं दिया आए बच्चा पैदा क्या है तो उसकी पैदा करना भी सिखो अरे मा तो बच्चे को सीने से लगा का लगती है और तुम कुछ देखना बगना नहीं है मैं सब कुछ देख चुका हम और तुम ते टू जट तक भोग चुकी हो और ये विचारा अरे इसने तभी तक अपने पहरोबठीक से चला भी नहीं सिखाए और तुमने इससे मनने के लिए सलक मत छोड़ दिया कोई बात बात नहीं सुननी अब तुम मेरी बात सुनो अरे पहर भी धरती बार बोज नहीं लगता पेड़ों को फॉल बोज नहीं लगता और एक मा को अपनी अलाद कभी बोज लगने ही सकती और लगनी भी नहीं चाहिए बाबुजी आपने सही वक्त पर आकर मेरे बच्चे की जान बचा ली आप इंसान नहीं भगवान है आपका यहसान मैं कभी नहीं भूलूँगी कोई बात नहीं कोई बात नहीं मैं तुम्हें एक बच्चे की मा जैसी दिख रही हूँ और मैं जिन्दगी में एट उजय तक सब भोग चुकी हूँ बहुत हीरो बन रहे थे वाबा वाबा क्या डायलॉग मारा है धर्ती को पहार बोज नहीं लगता और पेड को फल बोज नहीं लगते मैं कुछ मिसाल लगए मैं एक कुवारी लड़की हूँ और तुमने मुझे एक बच्चे की मा बना दिया आपके अभी तक शादी नहीं हुई जी नहीं इसका मतला अभी तक आप बच्चे की मा नहीं मनी नहीं नहीं अच्छा च्छा ए मिस्टर यूँ जखम पर नमक रगड़ना मेरी पुरानी आदत है नहीं समझे हैं अरे भाई जिस तरह हर आदमी का अपना एक स्टाइल होता है वैसे ही मेरे एक स्कूल है मेरे इस स्कूल से पास होकर नटवर लाल और आज दुनिया में नाम कुमा रहे हैं तुम्हे भी अगर मेरे स्कूल में भरती होना है तो मेरे आफिस में आओ सुना आइदा इस घर पे आप मुझे खल लाइक नहीं नालाइक समझते हैं नालाइक वो तो है ही असल में तो यह बात है मैं अपने बड़े भाई के लिए कुरुबान ही दे रहा हूँ अब मैंने खल लाइक इंस्टुटिट खोल दी ना तो तुम्हारा वो टुच्छा तपोरी स्कूल बंद हो जाएगा और तुमको पान बेड़े का दुकान खोलना पड़ेगा ने तो जू में जाके चने बेचने पड़ेंगे किना गरेंगी किना गरें आप मुझे ऐसा वैसा लिया था अगेन आथा तू फिर भी तू तीस्टे नंबर पर आया था तीस्टे नंबर पर देखो आप मेरी मेरे से दीमत करना मेरे इमेज को धक्का लग जाएगा है कहा जा रहा है बेबीजी को कपड़े देने मुझे तो अपनी लाडली बेटी को मैं खुद अपने हाथ तो से दूँगा तुम जा बिटिया अरे बिटिया रही अर्म ये क्या तुमने कितने ओल्ड फ्रेशन का ड्रेस पहन रखा है ये देख मैने तेरी लिए इंपोर्टेड लेटेस्ट डिजाइन के ड्रेस मगवाया है जा इसे पहले जाबर नहीं पापा मुझे यही पसंद ह हां तुझे यही पसंद है तो ठीक है बिटिया तो मुझे भी यही पसंद है अरे यह क्या यह क्या तूरे हाथों पे मैंजल लगा रखी ची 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 अच्छा नहीं लगता दुलवा डाले से दुलवा डाले से नहीं पापा मुझे यह बहुत पसंद है तुझे यह बहुत अरे तेरा स्कूल ही तो मेरा स्कूल है बिटिया अरे पाब रे अब क्यों चला चला के हमारे कान के परदे फाड़ता रहता है अब अलू के पठे बच्पन में तुने क्या लाउड स्पीकर निगलिया था जो हमेशा चलाता ही रहता है अरे कितनी बार तुछ से कहा है यह गाव नहीं शहर है शहर यहां दीरे से बोला कर दीरे से लेकिन तुह है कि अपने स्कूल ही नहीं बदलता ठीक ही अफिर वही अरे तेरी यह चलात एक दिन मेरे दिल की धरकन बस करतेगी दिख बेटा क्या है पासा पासा क्या है जो कुछ भी तुझे कहना हो मेरे कान में दीने से जो मुचे सुनाई थे इतनी जोर से मैं तेरी पांचो रुपया पकाज बढ़ा दूगा बस इतनी जोर से कहा कर मेरा काम बजा करेगा ऐसा ही करूँगा शाबाज विटा जैसे मैंने कहा है जो मुझे स्कूल बादने वह वला इंचान बहुत पसंद है आम तो जा और जा है आज साही करूँगा पापा बेटे के साथ जो भी काम करता है पागल क्यों हो जाता है रखता है मेरा बेटा पागलों का स्कूल चलाता है अजब बागल हो गया जिस नोकर को अपने मालिक के साथ अच्छा बरताव करना नहीं आता उसका यही हाल हो जाता पागल हो जाता पागल हो गया है तुम कोन हूं सेर आफ के बेटे का नए सेक्रटी कम दोस्त कम नोकर कम-बावर्ची कमाली नल जाता अफल्ल तुम कितने दिन टेकर रहते हूं कितने दिनुपने जेते राने हैं झेल दासू झेल न्यूज ऐसो थैंक यू बशसू झाल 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 कौन है? सर, वन इन ओल खासम खास आपका दस वन इन ओल तो तास तुम हो तो काम पे लग गया लग गया, लग गया नाइस, वेरी नौटी, वेरी नौटी येस, नौटी कंट्रोल, तास कंट्रोल I love you I love you, चित्रा I love you, चित्रा I love you अईसा है तेरा प्यार चीखने चल लाने वाला सत्या नाश हो तेरे प्यार का दासुगो येस, बासुगो एक काम करो आप फरमाईए सर आज का अखबार लेकरो आज का अखबार येस सर Indian Express Indian Express, लाया सर Indian Express लाने को कहा है लगता है मुझसे कुछ पढ़वाएगा अरो वाह ये रहा Indian Express ले आया सर, Indian Express बैठो बैठू ओ, येस सर पढ़ू नाई, भाड़ो भाडू तुमने ठीक सुना अखबार को फढ़ो येस सर, फढ़ो फढ़ा और छोटा और छोटा और छोटा और छोटा और छोटा और फढ़ो दुनिया में इस से यादा और कोई नहीं फढ़ थेकता सर Very good अब इसको जोड़ो क्या? शाम को आके मैं यही अखबार पढ़ूँगा इसको जोड़ो शाम को आकर यह अखबार पढ़ेगा कंट्रोल दासू कंट्रोल तू देखिए मेडम यह कराटे स्कूल का विज्यापन है यह लड़का आपको रेप करने की ट्राई करेगा आपने क्राटे स्टायल में इसको मारना है फाइनली में कैमरा पैन करके इसकोल के बोल पर ले जाओंगा ओके कैसे लगा आपको बाद अच्छा अव यू फील अरे मज़ा गया सर ओके ओके रड़ी क्लेपेंग फिफ्टीन बार तू टेक वन मेरा नाम है रेप बिल्ला तुझे नहीं छोड़ूँगा यक ज जो पिछ आरे बारी पादूँगा बिल्ला प blender पिए कान इक वे खिरा पिखँगगा पिए ग कान इच्वगा मेरी मा, कल तो मुझे शादी के लिए लड़की देखने जाना है, पूरे शरीर पर तो पट्टी बंदी है, अब वो लड़की मुझे कैसे देखेगी, मेरी शादी कैसे होगी भगवान? वो सच मुझ मेरा रेप करने की कोशिश कर रहा था, ऐसा कैसे समझ लिया तुमने? और अगर वो ऐसी हरकत कर भी रहा था, तो तुम्हें इससे क्या? अगर वो तुम्हारी इज़त का सिगनाल तोड़ देता ना, तुम्हारी जिंदी की बस्टब बनकर खड़ी हो जाती, यही सोचकर मैने उसे माला, बोलो मैने कोई भुड़ा किया? तुम अपने आपको भग-बड़ा हीरो समझते हो क्या? अरे मैडम, तुमने हमारी हीरो गिरी देखी कहा है? मैं कोई टुप्लिकेट वाला हीरो नहीं हूँ, सर्टिपिकेट वाला हीरो हूँ. दो सेकंड के अंदर फुल्टू फटा करके मिटा गिराता हूँ, और गाड़ी आगे बाडाता हूँ. तुम्हारी इसी हीरो गिरी के कारण मेरी शूटिंग का सत्यानाश हो गया, और वो बिचर आर्टिस वहां घायल पड़ा है. अरे भाई, उसी गलती के लिए माफी मांगने आया हूँ, चलो. बहुत बड़ा ऐसान करने आयो उस पस, चलो. जरा अपना पैर तो उठाईए. डॉक्तर, मैं एक सेंटीमीटर भी नहीं हिल सकता. ऐसे कैसे चलेगा, कोशिश तो कीजिए. नहीं, मुझसे नहीं हो सकता. अरे बापरे, ये तो भई है, ये तो यही आ रहा है, ये फिर बालेगा. बात बिल्ला, बैटे, बात बिल्ला, बैटे. आपको हसी आ रही है, उस बिचारे के हाथ पर तोड़कर आप हस रहे हैं. आपको बना, ये बेचारा अपनी शादी के लिए कर लड़की देखने जाने वाला था. अब होने वाली दुल्हन को देखना तो दूर, खुद अपनी शकल भी दिखाने ही सकेगा. दुल्हन? अरे मैं तो भूली गया. क्या आपको भी दुल्हन देखने जाना था? आपके साथ कमरे में प्यार महबत की बाचीत कर रहा हूँगा? आप बटा, बैठा. रगुवीर जी, दहेज का एक लाख रूपया कहा है? कुंदनलाल जी, पैसों का इंतजाम नहीं हो सका. मैं आपसे वादा करता हूँ. एक महीने के अंदर मैं आपके पूरे रूपय दे दूँगा. तो शादी भी एक महीने बाध होगी. मैं अपनी इज़त आपके पाउ में रखता हूँ. ऐसा घजब मत कीजिए. बारात वापस चली गई, तो मेरी बेटी का क्या होगा? मेरी इज़त आपके हापने है. मुझ पद्दया कीजिए. अरे! आपको एक लाग रूपय चाहिए ना? यहाँ, आप देंगे क्या? जी नहीं, मैं नहीं. रगु भाईया देंगे. हम गरीब जरूर हैं, लेकिन इतने भी नहीं, क्या अपनी इज़त हर किसी के पाँ पड़ डालते फिरें? चाचा. हाँ, बेटा. अब फॉरन वो एक लाग रूपय लेकर रहिए, जो मैंने आपके पास जमा किया है. पर बेटा, वो तो तुम्हारी बहन सुधा के शादी के लिए… सिता भी तो मेरी बेहन है. विजे, जाइए. विजे बेटा, आज तक मैं ये समझता था कि दानवीर वो होता है, जो गरीबों को पैसे बाटता है. पर असली दानवीर तो तु है बेटा, जो अपने मूँ का निवाला भी औरों को बाट देता है. आफरीन, सद आफरीन है बेटा, मैं अभी पैसे लेकर आता हूँ. प्लैन याद है ना? हाँ, ये रेप सीन शुरू होते हैं, हम उसे रूम के अंदर ले जाएंगे, और सच मुझ का रेप करेंगे, लोग समझेंगे शूटिंग चल रही है. ठीक है? ठीक है, ठीक है. मैडम, रेडी? या, रेडी. अभी जो सीन करने वाल है, वो रेप सीन का शॉट है. हे रेप सीन? आई ये जूडो स्कूल का अडिटाइस्मेंट है ना? ओके. प्लैन याद है ना? हाँ, मुझे हाथ नहीं लगाना. हाथ नहीं बेबी, तुझे कले लगाऊंगा, दिल में बिठाऊंगा, अपना बनाऊंगा. तुम सिर्फ आक्टिंग करो, ओवर आक्टिंग करने की जरूद नहीं. आक्टिंग नहीं, आज में सटुल करेप करूँगा. हाँ, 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 हैँ, कोई है, बचाओ, आप लोग देख क्या रहे, बचाइए ना मुझे इन गुंदों के, अजय आप ऐसी एक्टिंग कर रही है, मादूरी दिख्षित पी कुछ नहीं है, हाँ, अजय क्या धासु एक्टिंग है यार, यह आक्टिंग नहीं कर रहा, एक्टिंग के भाने मेरी इजट लूटने की कोशिश कर रहा है, प्लीज आप मुझे बचाईए ना, मैं जानता हूँ जानता हूँ यह टीवी शूटिंग है, अरे उस दिन तुम्हारे चिलाने की एक्टिंग देखकर, मैं तो सच्बू समाझ गया था कि तुम्हारे रेप हो रहा है, और मैंने उस बिचार एक्टर की थुलाई कर दी। अरे जाँ वाही ले जाँ वाही ले जाँ जाँ वाही ले जाँ आढ़ा अरे छोड़ो मैं बस कड़क्र थोड़ी हूँ, मैं तो शुड़िक लेग रहा हूँ! बच्छाँ! जल! जल! बंकरो दर्वाजा! वीज मुझे कुछ मत केजिए! नई, मुझे छोड़ देजिए! बच्छाँ! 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 हुछ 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 मेरी चांट तेरा गिल किस ने चुरा लिया चाहत का रोग भला किस में लगा दिया चाहत का रोग बला किस ने लगा दिया हाले मेरा जिसने किया जिसने चुराया मेरा जिया वो है दिवाना मेरा पिया कैसे बताओ दिल के लगे कौना रह जाने न मेरी चाप तेरा दिल किसने चुरा लिया चाहत का रोब भला किसने लगा दिया मेरी चाप तेरा दिल किसने चुरा लिया चाहत का डोब भला किसने लगा दिया हाल ये मेरा जिसने किया जिसने चुराया पेरा जिया मेरी दिवानी वो दिल रुबा कैसे बताओ दिल की लगी को अनारी है जाने न उसने देखा जो प्यार से उसके खाबों में खो गई राम जाने एक पल में क्या शरारत हो गई मुस्कुरा के वो दिल रुबा दर्द उल्फत कदे गई क्या पताओ किस तरह से मेरी नींदों को ले गई बोल जरा कालों की लाली कहा गई मस्काने कालों की बाली कहा गई इसमें नहीं है मेरी खता करते भला क्या तुही बता मुझको नहीं था कुछ भी बता कैसे मनाती मगल है मेरी कोई बात माने न ले गया सारी रंगते गोरे अंगों को जूम के बालियां भी हो गई को उसने पकड़ा जो जूम के इश्क में पे खयाल था इसमें मेरा खुसूर क्या ओ ना था जो हो गया वो सोचना अब हुजूर क्या हम सारे जानू रे कैसे हुई खता आगे क्या अब होगा प्यारे जरा मता हम सारे जानू रे कैसे हुई खता आगे क्या अब होगा प्यारे जरा मता तोनों की नाजी हाजी होगी ये सारे दुनिया राजी होगी अब तो हमारी शादी होगी कोई पता के रही जहां के रस्ते में रोखे नग कर दोखे दूपे राजी होगी बाज कर लिए राजी होगी बस लफ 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 बस राज राज तो राज वस दे पंपड़ का Skip कि पर चाना, किव की मेई तैंना यारे कि पंपड़ मुझा कि रettes पर्ण आहां है बॉक्षूब np अरू कंट्रोल कंट्रोल यूर पुज़िशन कंट्रॉल कि अरॉम्जादे कैसे से टे ने हिमसलिक मेरी मैववर के किमर में हाथ डालता है है इतर नीचे हुता सालेट्ड जाढ़ यूथा उतर नीचे तुम ने उसे का क्यों नहीं कि तुम मेरी हो लब यू चित्रा लब यू तुम लोग सब कान खोल का सुन्डो चित्रा तुम लोगों की बेहन हो सकती है बीवी नहीं बीवी वो सिर्फ मेरी है पागल पन कर रहा है दीखे नू लो बापू आए बीमा निचे आजा, बदकस्मिती से तेरा बाफ हूँ, और सुनो, अगर मेरी चित्रा पे लाइन मानने की कोशिश की न, तो ठीक नहीं होगा, अरे बेटा, मैं तो तेरी लाइन साफ करने आया हूँ, तेरी और चित्रा की शादी की लाइन, आजा बेटा, आजा, निचे आज वादा, हाँ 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 वादा, आया, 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 पर आया अपनी मीडम की तस्वीर हो खाड़ के घर ले आना, वरना हर आता जाता आख मारेगा, ये वह भगवान, कौम सी मन्हूज घड़ी में तुने ये नमूना पे लाइडा किया मैं, फिलो महत, वहां शांटीं वाहे तुम्हरा इंतजार कर रहे हैं कर ने दो इंतजार मैरी सैलीन FERuce का। इसकी मम्मी इसकी चोटी मानाते, अगर मेरी मम्मी होते तो मेरी भी चोटी बना देते ममी नहीं है तो क्या हूआ मैं हूँ ना, आज से मैं ही तेरी चोटी बनाया करूँगा, तु मुझे ही अपना भाई समझ और मुझे ही अपनी मा अपने होने वाले सास ससुर के सामने सिर जुका कर बैठना, शादी के मंडब में आखे नीची करके और शादी के बाद सुआगन की तरफ घर की चार दिवारी में रहे भाया, वो लोग सुधा को जल्ली लाने को कह रहे हैं हाँ हाँ, चल्ड़ कैसे हो निल संगीत सीखा है बेटी? जी, इनसान के चाहने से सब कुछ नहीं हो जाता दो वक्त की रोटी जुटाने में इतना वक्त उजर गया कि संगीत सिखाने का मौका ही नहीं मिला नहीं सीखा तो कोई बात नहीं एक two in one खरिद देजीगा मेरा बेटा गाना सुन-सुन कर सिखा देगा खरिद दूगा कथक बगर कुछ सिखा है बेटी जीब वो क्या है कि दो वक्त की रोटी जुटाने में इतना वक्त लग गया कि बेहन को कथक सिखाने का मौका ही नहीं मिला यही कहना चाहते न आप कोई बात नहीं आप एक काम कीजिए एक VCR और एक कलर टेलिवीजन खरीद दीजिए हमारा बेटा डांस देखकर आपकी बेहन को डांस करना सिखा देगा जीब खरीद दूगा यह हुई न बात हमें आपकी बेहन पसंद है और बेहन के लिए अपनी जान भी दे देने वाला आपका गुणू वाकई हमें बहुत पसंद है वो तो ठीक है मगर बेटे अनील को जरा अपने घर दिखा तो जाओ कहिए देखिए ऐसा है भाई के अगर आप तीन लाग रुपर कैश दें तो यह शादी पकी समझी है जी जी ठीक है अपनी बेहन की खुशी के लिए आप लोंकी सारी मांगे पूरी करतोंगा अच्छा नमस्ते अच्छा नमस्ते अच्छा नमस्ते भाया इतने सारे पैसे मैं आपको बहुत अच्छी तरसे जानता हूँ आपको जो कुछ कहना है बाद में कहिए पहले मेरी बात सुनिए बड़े अर्षे से दिली ख्वाहिश थी कि मेरी बेटी की शादी आपके भाई विशाल से हो जाए जो IAS की ट्रेनिंग कर रहा है क्या ख्याल है आपका जीब मुझे नहीं मालूम था के मेरा भाई इतना खुश किस्मत है खुश किस्मत आपका भाई नहीं खुश किस्मत तो मेरी बेटी है जो आपने फॉरण हां कर दी लेकिन एक बार अपने भाई से जरूर पूछ लीजेगा इसकी कोई जरूरत नहीं है सर जी मुझे अपने भाई पर पूरा भरुसा है वो अपना सर कटा देगा लेकिन मेरी जबान कभी नहीं कटने देगा तो फिर देर किस बात की है कोई अच्छा सा महूरत निकलवा लेते हैं ठीक है सर जी अच्छा मैं अब चलता हूँ अरे ये क्या आपने तो कहा था कि आपको मुझे कुछ काम है काम बता बगाएर ही चल दिये जी जिस काम के लिए आया था वो आप बता नहीं सकता आपको मेरी इमानदारी पश्यक हो जाएगा विजय अब हम सिर्फ दोस्त ही नहीं रिष्टेदार हो गए है अगर तुम मुझे नहीं बताओगे तो मैं समझूगा कि ये जी जी ऐसी कोई बात नहीं है वो यह है कि मेरी बेहन की शादी तैय हो गई है अरे भाई ये तो खुशी की बात है जी और उस शादी के खर्च के लिए मुझे पांच लाग रुपया चाहिए ये मेरी जाइदाद, ये दौलत सबकुछ मेरी इकलौती बेटी की है मेरी बेटी की दौलत यानि कि तुमारे भाई की दौलत अपनी ही तीजोरी से पैसे लेना कोई चोरी तो है नहीं ठेरो, मैं अभी आता हूँ विशाल ओ विशाल अरे विशाल कहा है छोटे बेए आपका इंदजार करके ट्रेनिंग कैम के लिए निकल गए अब तक तो और हैल्वे स्टेशन भी पहुंच गयोंगे अरे रे रे मैं उसे खुशकप्री देना चाहता था ठीक है आने के बाद दे देंगे इसे समाल कर रख अच्छा सुदा कहां जा रही हो घर चलो मैं तुम्हें छोड़ देता हूं नहीं मैं चली जाओंगे अरे बाबा तुम्हारे पाउं ठक जाएंगे मैं तुम्हें स्कूटर पर छोड़ दूगा शादी से पहले लोग देख रहे हैं ना लोग तो अभी भी देख रहे हैं और ऐसे भी सब जानते हैं कि हम तोनों शादी करने वाले आओ मैं तुम्हें छोड़ देता हूं पकड़ो मुझे नहीं तो गिर जाओगी नहीं ठीक है आओ हम तुमको चाहेंगे दुनिया जो चले तो चले हम तुमको चाहेंगे दुनिया जो चले तो चले आने भी दे बाहों में आने भी दे जाने भी दे लोगों को जाने भी दे क्या करें दिल रुबात दिल पे बसना चले विल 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 कोई आजाने ना तेरी मेरी इस बेताभी को कोई पहताने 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 ना तेरी इस बेताभी को कोई पहताने ना हम तुम को चाहेंगे दुनिया जो चले तो चले आने भी दे बाहों में आने भी दे जाने भी दे लोगों को जाने भी दे क्या करें दिल रुपा दिल पे बसना चले खुरके मिलेंगे हम दोनों कोई कुछ भी कर ले सपना बना के पलकों में मुझको जना भर ले खुरके मिलेंगे हम दोनों कोई कुछ भी कर ले सपना बना के पलकों में मुझको जना भर ले तुनी रहे ना अब तो जारा भी आकिला बाले गले हम तुमको चाहेंगे दुनिया जो चले तो चले आने भी दे पाहों में आने भी दे जाने भी दे लोगों को चाने भी दे क्या करें दिल रुबात दिल पे बसना चले भाईया अरो दिशाल ओ भाईया भाईया तू एकदम सही वक्त पर आगया भाईया मैं तो वक्त चुनकर आया था लेकिन यहां कर देख रहा हूं कि आप लोग सारी तही आरे कर चुके है यो टूगुड भाईया मुन्नी और मैं आपके पाउ दोकर पीते रहे ना सारी जिंदगी फिर भी आपका ऐसा नहीं चुगा सकते अरे ने ने अरे हां भाईया बचपन से लेकर आज तक आपने कभी हम मैं नहीं हें तू करवा रहा है हम में कैसे करवा रहा हूं कि विशाल मैं तेरे तरी Bundesدي Hakka कर दियेिये और यह शा crispy मैं यह शादी कि मुझ्शन कर मेरी जिंदगी का इतना बड़ा अपनेlane विशाल सुरी भाईया मैं यह शादे नी कर सकता आप फॉरन इस रिष्टे को ना कर दीजिए अरे नहीं भाई मैं लक्षमिन नानाजी को जबान दे चुका हूं जबान दे चुके हैं या मुझे बिच चुके हैं अरे नहीं मैंने सुधा के लिए खुशिया खरी दिये। मुझसे पूछा तो होता कि बर्खोरदार क्या पूछता तुमसे क्या पूछता यह कहता कि हमारा बाप मर गया है हम दोनों यतीम हो गए हैं तुम्हें गली में सड़ने के लिए कहीं फेग दू या तेरी देखभाल करूं तुझे पढ़ाने लिखाने के लिए पूछता अरे करने से पहले तेरी जबान कच्चो नहीं गई रहमत मियां आप कौन होता है हमारे बीच में दखल देने वाले आपका और हमारा तो कोई रिष्टा तक नहीं मेरे अजीज तुझ जैसे इंसान के साथ रिष्टा मेरा हो भी क्या सकता है जो अपने फृष्टे जैसे बड़े नहीं सुनी अब भूगत अब भूगत तू भाईया आप लक्षमी नाराएंजी से कह दो कि मैं उनकी बेटी के साथ शादी इसलिए नहीं कर सकता क्योंकि मैं कि किसी और लड़की से प्यार करता हूँ हाँ हाँ जरूर कीजिए जिससे जी चाहे शादी कीजिए लेकिन उससे पहले मेरे पांच लाख रुपए लोटा दो सर्जी वो रकम मैंने लड़के वालों को दे दिये आपकी रकम मैं जली लोटा दूँगा यह सब नहीं चलेगा विजय अगर तुम मेरी रकम फौरण नहीं लोटाते तो मैं खुद जाकर लड़के वालों से मांग लूँगा तुम दोनों ने मिलकर अच्छा नाटक किया सोचा भाई की शादिगा ढों करके पहले पैसे एंच लेंगे बाद में ठेंगा दिखा देंगी अपनी जबान को लगाम दीजे लक्षमिन रानान जी इतना घुरूर है तो मेरे पैसे लोटा दो ठीक है 24 घंटे कंदर आपके पैसे मिल जाएंगे आप जा सकते हैं सर्जी मुझे पांच लाक रुपया चाहिए पांच लाक हाँ सर्जी आप चाहे तो मेरी रोजी रोटी या ओटो गिर भी रख सकते हैं पर भाया तेरे रोजी रोटी पर खुल 25,000 मिल सके हैं सर्जी मेरी मुदद किजिए मेरी बहन की शादी है पर भाया ती बड़ी रकम दू किस चीज पर असलाम आलेकुम सर्जी आव भाईयो आव आव आजाओ जरा बहात तर्शीफ लाइए और देखिए रेट जी ये सब रिक्षे हाज हैं गिर्वी रखने के लिए अब तो हमारे विजय को रखम मिल जाएगी न अगर कम पढ़ेंगे तो और पेश कर देंगे हम अपने विजय के लिए कुछ भी कर सकते ही जिसके इतने सारे चाहने वाले हूं उसे मैं तो के भगवान भी मना कई न कर सके मने तेरे होते आटो गिर्वी रखने के जुरूत कई नहीं मने घरे आदमी और खोटे सिक्के की बड़ी पहचान है मैं पीसा दियूंगो बहुत बहुत शुक्रिया सेट जी बहुत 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 शुक्रिया बेटाता शिवे सरवार्थ साद के शरण्ये त्रिम्ब के गौरी नारायनी नमस्तुरे मंगलम भगवान विश्वो मंगलम गरणत्वजय मंगलम पुंदरी काक्ष्य मंगला यस्तमो हरी अच्छा मिट्टू चलती हूं मैं मेरा एक काम करेगा मेरी चाने के पाद खूब नाचना खेलना घूमना गाना ताके विजय और विशाल भैया को मेरी कमी कभी ही मैसूस ना हो हुआ Haa! आओ बेटी, दाहीना पाओ अंदर रखकर ग्रह पे बेश करो शंती, हमारी बहु साक्षात लक्ष्मी जैसी दिख रही है सर अरे आईए आईए वकील साहाँ बिलकुल सही कहां आपने क्या? बहु ने आप ये घर में कदम क्या रखा 20 साल से जो केस आप लड़ रहे थे आज वो केस जीद गये एक क्रोड रुपे की प्रॉपटी मिली है आपको अरे थेंक्यू वकील साहाँ मुबारत को सी यू लेट रम बाई ये का शंती ऐसे खुशी के मौके पर खुश होने के बजाए तुम्हारा चेरा क्यों बदल गया? बहु को अनिल से अलग करना होगा क्या? शंती बहु के घर में कादम रखते ही एक करोड की प्रॉपटी मिल गई और तुम बहु को अलग करने की बात कर रही हो? उसकी वज़ा से नहीं मिली ये हमारी कस्वत है अगर ये हमारी बहु नहीं बनती तो हमारे बेटे को दहेज में पच्चीस लाक रुपया ज्यादा मिलता वो तो ठीक है शंती लेकिन देखो जो कुछ होना तो वो तो हो गया नहीं अभी बाकी है क्या? इस शादी को बरबाद करना है और बहु को तलाग दिलाना है तलाग? शादी तो कली हुई है और आजी तलाग कानून ये नहीं मानेगा अगर गैस लीक होने से बहु मर जाए समझो तब तो कानून मानेगा न? या फिर पैर फिजल के कुवे में डूब के मर जाए तब तो कानून मानेगा न? या तो भीजली की शौक से बहु मर जाए तब तो कानून मानेगा, नहीं मानेगा, बलके कानून ये समझेगा, कि बहु के हत्यारे आप खुद हैं, और उपर से कानून आप वो मुझरम समझ कर फासी की सदा भी दे सकता है, वो हम कुछ नहीं जानते, हम सिर्फ इतना चाहते हैं, कि हम पर कोई इलजाम ना आए, और हम प्रीज काम करने के लिए एक आदमी है, वकिल सहाब उसका कुछ अता पता, यह है उसका पता, थेंक्यो, अच्छा, विजे की बहन आपकी बहु है, अच्छा, अच्छा, समझ किया, बिलकुल समझ किया, आप चाहते हैं कि आप पर लिजाम भी ना आए, और आपकी बहु आपके रास्ते से भी हड़ चाहें, जी हाँ, और यह सारी बाते हमारे बैटे अनिल को बिलकुल मालूम नहीं होनी चाहिए, अच्छी हाँ, बिलकुल मालूम नहीं होनी चाहिए, आप यह, तो, खुजूर, यह लिजी आपक काम होने के बाद कलियान सिंग जी ये बताइए कि आप उन दोनों को अलग कैसे करेंगे मेरा अपना एक स्कूल है उसका हैड मास्टर से लेकर ड्रेल मास्टर तक जो भी है वो सिरफ मैं ही हूँ आपने अडवास दे दिया है आप बेफिक्र हो जाएए बहुत जल्दा आपका लड़का खुद अपनी बीवी को ठके मार कर घर से बाहर निकाल देगा अब आप जा सकते हैं जी बहुत अच्छा नमस्ते नमस्ते आओ अब आया उंट पहाड के नीचे एललवा बहार एक लड़का नौकरी का इंतजार कर रहा है उससे फॉरण अंदर भेजो आगया सर बहुत दुनों से तुम मुझसे नौकरी माग रहे हो जी है सर जोबे आप मुझे काम देंगे मैं करने के लिए तैयार हूँ ठीक है गुड इजनिंग सर आज रात के खाने में मैं आपको क्या पेश करूँ क्या है मचन चिकन ब्रेन ओ ने ओके शी फूट में है सर जींगा मचली खेख़ा ओके ये भी नहीं वेजिटेरियन में है ओके तो सर क्या खाएंगे आप चुहा पकाओ और खुद खाओ ये पागल इंसान है ये शम्शान का चमगादर साब सब दारू की सब दुकाने बंद हो गई है एक बोतल प्रेंडी दे दीजिए दवा की खातिर क्या लगता इस बुढ़े के दिन भर गये ये मर गया सर मैं आपसे भीक मांगता हूं सिर्फ एक बोतल पूरी नहीं तो आधी ही दे दे देंगा प्लीज आउट चित्रा अब भीक नहीं डंके की चोट नहीं आधी बोतल नहीं फूरा क्रेट लूँगा अरे बुढ़े अंदे कुछ के ये पास्टर्ड पूपसूरत है ना वोटो अरे वा बुढ़े ने सही जगे पे चोट की है थैंक्यू बेटा अब ये देगा मुझे दाव अरे पगले मैं तुझको समझ नहीं पाया यार ये कर के राय तू अरे यार ये साला पागल तो बहुत ही पहुचा हुआ एक्टर है ओ ससुर जी फातर इनला मुझे आशिरवाद दीजे नहीं दूगा लेकिन अगर पूरी बोतल दोगे तो पूरी बोतल क्या मैं तो पूरा का पूरा बार ही आपके मूह में उड़ेल दूगा अच्छा तो फिर मैं भी अपने अशिरवाद का फूल ड्रम तुम पे ढखेल दूगा कि अछ्वा तुम! até बन्त झीजिजा system बस बस इज़री इज़री रखो बस आद दीजे कम आउट आईए अंदर आईए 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 तो ये चित्रा का घर है हाँ ये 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 चित्रा अंदर है हाँ मैं अभी मिला दो मुझे बहुत शरम आती है मुझे चित्रा से मिलने में शरम आती है शरम से मैं तो गड़ा जा रहा हूँ पानी पानी हो रहा हूँ मुझे बहुत शरम आती है इस बेशरम को भी शरम आती है, अबे तू चीज क्या है मैं तो समझ नहीं पा रहा यार दावाज जी, मैं आज ही अपनी बेटी चितरा की शादी तुम से तया कर दूँगा, तुम इधर बैटो, मैं चितरा को ले करता हूँ आपको यकीन है के चितरा मुझसे शादी करने के लिए मान जाएगी अरे मानेगी क्यों नहीं और अगर नहीं भी मानेगी, तो मैं उसको मानने पर मश्बूर कर दूँगा, तुम बेटो मैं ले की आता हूँ अरे बेटी चितरा, मैंने तुझे बताया था न, के एक भला वानस मुझे मिला है, जो बिना मतलब के रोज मुझे मुझे मुफ्त की शराब पिलाता है, दरहसल वो इंसान नहीं, देवता है देवता, तेरी शादी ते करने के लिए मैं उसे लाएँ मतलब अपनी शराब के लिए मुझे बेच रहे हो, तुम्हें मेरी बात मानने पड़ेगी, तुमने क्या सोच लिया, तुम किसी एरे गेरे को लिया हो गया और मैं उसे शादी कर लूँगी, बेडी मेरे बात तो सुनो, मैं नहीं सुनूँगी, इस पगले के दिलो दिमाग पिजग्का लगा है, ओ बुढ़े, अब तेरी खैर नहीं, पापा, बरसों से तुम्हारी शराब की लग के लिए मैं सब कुछ सहती रही, और तुम्हारी घटिया हरकतों को भी वर्दाश करती रही, मगर आज, आज तुम इतने गिर गए, कि शराब के लिए मुझे बेच मेरी कमाई के तुक्णों पर जीने वाले को मेरी शादी के बारे में सुचने का कोई हक नहीं, हक है, मैं तुम्हारा बाप हूँ, अगर बाप होते तो ऐसा नहीं करते, अब ये घर घर नहीं रहा, तुमने इसे एक कोठा बना दिया है, अब मैं यहां एक पल भी नहीं तो, बापूने तो, नहीं करूँ लिए, अब सब्सक्राइब कोड़owanगो गूँशनी रहा, या ये, हकूँदाव। तेरी लड़की खुबसूरत ही नहीं, दीवर वाली भी है इनकार करने वाली लड़की को तोड मरोड कर राजी करने में कुछ और ही नशा है थ्रिल है थ्रिल फादर इनलो, I am proud of you तेरी लड़की की हिस्द मेरी नशरों में और बढ़ गई वो मेरे लिए और मस्यधार हो गई फादर इनलो, I am proud of you अरे यार, तू पागल तो है मगर किस पागल खाने का है दासू, कंट्रोल, कंट्रोल दासू, केस बाशू यह कैसी आवाज आई चादर नीचे किर पड़ी चादर नीचे किरने से इतनी आवाज थोड़े ही आती है चादर के अंदर मैं यह हूँ तुम, तुम यहां कैसे आगी मेरा घर अब मेरे रहने लायक नहीं रहा इसलिए तुम्हारे घर को अपना घर समझ कर चलिया यह ठीक बात नहीं है देखो, मैं आभी तक कमारा हूँ और तुम्हारी इजद को खत्रा हूसकता ए खर्बा नहीं कोई भी चोर अपने माल की चोरी नहीं करता अरे बख्वाज बन करो, चलो बादो यह थाक कर सकता प्लीज, सुनो तो विजे विजे प्लीज, मेरे बात तो सुनो थैंद लग रही है बहुत बहुत थान लग रही है दर्वाजा खुला है अब क्या है भूक लगी है भूक? बहुत धूक लग रही है अरे जाओ भाई रसोई में जाकर खा लो अब क्या हो रहा है कुछ हो रहा है अरे भाई क्या हो रहा है लवेरिया हो रहा है हाँ जिम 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 कैसे मैं सभाई हूँ जो लड़ खलके कोरा कोरा मोरा जो बन ज़लके हाँ जादू करी है यादू परी है या है कोई नशार महकी घजल है खिलता कावल है या के हसी घटा कैसा है अलारी दीवाला रसिया काहे धर काहे दीवाले का जिया हाए पतली कमर है उफ क्या नजर है तुझ साथ कोई कहा सुलुफे उड़ा के तू जो चले तो जोमे ये आसमा सबनम जैसे होट है तेरे भूल खिले हैं गालों में आया है इकरार का ये मौसम कितने सालों में मेरा प्रितम मेरा आशिक मुझा मेरे बालों में तू है मेरे सामने मैं खोई या रख लालों में कैसे मैं सभाई हूँ जो नरे धले के खोरा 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 जो बन जले के हाई जादू गरी है या तू परी है या है कोई नशा मह की घजल है खिलता कवल है या के हसी घटा कैसा है अलाई दीवाला रसिया काहे धर काहे दीवाली का जिया आये पतली कमर है उफ क्या नजर है तुझसा कोई कहा सुलफे उड़ा के तू जो चले तो जूमें ये आसमा Haa! तेरी ये बाते सुन की दिवाने आख मेरे छक चाती है ना जाने क्यों प्यार में ये दूरी भी तरपाती है ओ आ तुझ को सीने से लगा लो क्यों ऐसे घबराती है तु ना जाने बेखबर एक बार जवानी आती है कैसी मैं सहाई हूँ चुनर घलके पूरा पूरा मौरा जो बन घलके हाई जादू गरी है या तू परी है या है कोई नशार मह की गजल है खिलता कमल है या के हसी घटा कैसा है आला ये दीवाना रस्तिया काहे धर काहे दीवानी का जिया हाई पतली कमर है उफ क्या नजर है तुझ सा कोई कहा जुल्फें उड़ा के तू जो चले तो जूमें ये आसमा तिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचिंचि सूरिए सूरिए बहु को महिना चड़ गया है चड़ गया तो क्या करूं उस से कहो कि पैसे नहीं है अगले महिने की चड़ जाएक तो दोनों महिने का एक साथ उतार देंगे मैं कह रही हूं बहु मा बनने वाली है क्या माँ बनने वाली है हां और कलेंट सिंग ने बहु को घर से निकालने का दावा किया था उसने भी कुछ नहीं किया मैं उसे फोन करूं नहीं नहीं मैंने उसे फोन किया था लेकिन तुम्हें बताना भूल गया कि और कि अरे रहा मैं ये सब क्या हो रहा है एक तो तु नई नवेली दुलं उस पर अब बनने वाली है यह सब करने की क्या जरुर्प है क्यूंकि अरže मेरा काम माजी अगर मेरी जगर्य काम होती तो बनिए मने ही मुझे माफ कर दे जिए अगर मेरे एक बात मानेगी तो क्योंना होती आप कहके तो देखिए अनिल और तुम दोनों मेरे घर से निकल जाओ जी और बाहर जाकर खूब घूमो फिरो खाओ पीओ माजी सुना ता ससुराल में सास मिलती है तो? ससुराल में मा भी मिलती है सुधा तुम यही ढ़रो में स्कुटर लेके आता हूँ एक्सक्यूज मी कहिए क्या बता सकते है ताज महल को कौन सा रास्ता जाता है ताज महल साजा ने ताज महल को आगरा में बनाया है यहां नहीं मैं उस ताज महल के बार में नहीं पूछ रहा हूँ मैं तो उस ताजमेल के बार में पूछ रहा हूँ जो इस शेहर में है आपको कोई गलत पैमी हुई है ओके मैडम थैंक्यू ओके कौन था यह आदमी पता नहीं कोई पागल लगता है इस शेहर में ताजमेल दून रहा था ताजमेल और इस शेहर में मैंने कहा जनाब ताजमेल यहां नहीं आगरा में है, तो कहने लगा मुझे उस ताजमेल का पता दीजिए जो इस शहर में है कोई दिवा नहीं होगा, चलो बैठो ओस्मेन बैए, अरो मुनी तो, अचानक केसे आगी, अंदरा न, अंदरा बैए, मैं अपनी घर में बहुत खुश हूँ, आशा करती हूँ, कि आप और विशाल बैए भी बहुत खुश होंगे जानते हो बैए, वो मुझसे एहाद प्यार करते हैं, और माता पिता का प्यार क्या है, मैंने अपने साससु से जाना, बैए, मैं इतनी खुश हूँ, इतनी खुश हूँ, कि बता नहीं सकती यह सब, यह सब तेरे कर्मों का फाल है बैए, हाँ भीया, एक खास बात, तुम मामा बनने वाले हो, तुम्हारी सुधा मैं मामा बनने वाला हूँ, देख मुनी, तुम लोगों से मेरा जगला क्यों न हो जाए, अपने भंजे को न, मैं ही पालूँगा, और तुम लोगों से ज्यादा प्यार करूँगा, हाँ आया, किस से बाते कर रहे हो, अपनी मुनी से, और कि, तुम चली गई, अभी तो यही बैटी थी, आया, मुनी खुद नहीं आई, उसकी चिठी आई है, हाँ, चिठी आई है, और मुझे ऐसा लगा के वो खुद चली आई, ए विशाल, जानता है, मुनी मा बनने वाली है, हम आप रो रहे हैं, हाँ, भगवान कभी-कभी इतनी खुशें एक साथ दे देता है, असों रुपते ने रहे, चला की जाते है, अनिल, मैंने पिछली जनम में जरूर मोतियों का दान किया होगा, इसलिए मुझे इतने अच्छे साथ ससूर मिले, और मैं? कोई पाप किया होगा, इसलिए तुम मिले, तेरी तो, चलो अब चलते हैं, बहुत देर होगी है, मा जी इंतजार कर रही होगी, अरे पगली, मा ने तो जान बुझकर तुम्हे मेरे साथ भेजा है, ऐसा क्या, तो अब मा जी की शराफत का जादा फाइदामन उठाईए, च जी मैं, ताजमेल मिलके क्या अबी तक ढून रहे हो, थैंक यू मैडम, थैंक यू गरी मच, क्या वो फिर ताजमेल का पता पूछ रहा था, और क्या, वहां का ये दीवाना लगता है, दीवाना विवाना नहीं, मुझे तो कोई चोरो चक्का लगता है, खेर, छोड़ो भी गाम परसाद, तुम्हारी बहु की चिता पर लकडिया बिचाने का काम पूरा हो गया है, हाँ, अगर तुम उस ताजमेल वाले लड़के का फोटो उसकी चिता पर रख दोगे, तो समझ लो उसका अंतिन संसकार हो गया, वो कैसे? यही तो मेरे स्कूल का स्टाइल है, यह फ पुराने प्रेमी का बहुत बहुत प्यार चलिए, मैं तयार हो गयूँ, अरे यह क्या, आप अभी तक तयार नहीं हुए, जल्दी कीजे न, तेर हो जाएगी पिचर के लिए, अरे, आपके आँखे इतने लाल क्यों? यहीं, आँख में कच्रा पड़ गया, लाइए में निकाल देते हैं, रहने दो, आँख से कच्रा तो निकाला जा सकता है, लेकिन अगर वही कच्रा आँख की पुतली को घायल कर दे, तो पूरी आँख ही निकालनी पड़ती है, यह आप कैसे बैके-बैके बादे करें आज, हाँ? खेर छोड़ो, अरे हाँ, कल रात तुम कह रही थी कि तुम माई के जाना चाती हो, चली ज साच, अब कितने अच्छे हैं, यह क्या कह रहा है तू, बहु ऐसे गुल खिलाएगी, मैंने सपने में भी नहीं सोचा था, अरे तो क्या तुम मा नील को पागल समझ रही हो, जो बहु पे जूटा इल्जाम लगाएगा, इसने अपनी आँखों से उस लड़के को बहु के स सामने नहीं देखना चाहता, आप लोग इतने चुप क्यों है, आप समझी, मैं भाईया के घर जा रही हूँ, इसले उदास हो न, माजी, इस दुनिया में शायद ही मेरे जैसी कोई बहु, किसमत वाली होगी, जिसे आप जैसी सास मिली, अच्छा माजी, चलती हूँ, भाई आप जामी के पास, यह आप क्या करिए माजी, खबरदार मुझे माँ काहतो, कितने दिनों से ये नाटक चलगा है, माजी आप, हमने तुझे अपनी बेटी की तरह सर आखों पर बिठाया, और तुने हमारी ही आखों में धूल जोग दी, माजी, आप क्या के रही है मैं समझ ये सब तेरे शादी से पहले का चकर है और शादी के बाद भी तूसे मिलती रही और जब मेरी नजर पड़ी तो फॉरण बहाना बना लिया कि वो ताज मेल का पता पुछ रहा था चली जाए आप आप योग मेरा विश्वास कीजिए मैं सच कह रही हूँ वो हाथ में कौन है उसने मुझ से क्यों बात की उसकी तस्वीर मेरे अलमारे में कैसे आई मैं कुछ नहीं जाती कुछ नहीं जाती मैं मामा अपने बेटे के हाथों मजबूर हैं वरना इस घर से तेरे लाश ही निकल पाती चली जाए यहां से यहां से तेरा भाई आ रहा है अब रोने का नाटक बन कर आओ बेटे आओ नमस्ते बावजी नमस्ते बस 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 तुछ ठीक है ना बेटे हमें उमीद नहीं पूरा यकीन था कि सुदा के बारे में खुशकबरी सुनते तुम फॉरन चले आओगे और इसे ले जाओगे अब अब इस खर से निकलना चाहिए नहीं तो आशुब खड़ी की चाया पड़ जाएगी अच्छा माजी चलते हूं एप अगली ऐसा नहीं कहते बोलो माजी मैं चलती आओंगे क्या हुआ अलो देखो भला लड़कियां ससुराल जाते हुए रोती हैं और यह के माएके जाते हुए रो रही है विदा होते समय रोया नहीं करते आशुब होता है हाँ अच्छा माजी अच्छा बाबुजी जी तरो बेटे चलते हुए हमनी चलते हैं सुधा, जू रो रही हो? मैं मर जाना चाहती हूँ, नहीं जीना है मुझे दुनिया की किसी भी समस्या का हल मौत नहीं है खुद को मिटाने से तो अच्छा है, उस समस्या को मिटा दो मुझे बताओ, बात क्या है? मेरे ससुराल वालों ने मुझे पर ये ताज महल का पता पूछने वाला अपने अप बैदा नहीं हुआ, उसे जरूर पैदा किया गया है लेकिन तुम अपने भाईया को ये बात क्यों नहीं बताती? मैं जाकर उने बताती हूँ नहीं चित्रा, तुम नहीं जानती अगर भाईया को पता चल गया कि उनकी भेहन पर किसी ने उंगली उठाई है तो वो उस इंसान का गला घुण देंगे बहले इसके लिए वो फांसे पर क्यों न चड़ जाए क्या तुम नहीं चाहती कि मैं अपनी भाईया की कलाई पर राखी भान सको लेकिन सुधा तुमको इस तरह गुड़गुड कर मरते हुए भी तु नहीं देख सकती चित्रा मैं तुम्हारी मांग में अपनी भाईया के नाव का सिंदूर देखना चाहती हूँ इसलिए मैं यह जहर ऐसे पिऊंगी कि किसी को पता भी नहीं चलेगा लेकिन सुधा मुझे बच्चन दो कि तुम यह बात भाईया को कभी नहीं बताओगी प्लीस चित्रा ठीक है अरे अगर भाग्या का लेख लिखना ब्रह्मा का स्कूल है तो उसे उल्टा कर देना मेरा स्कूल है साहब आप चाहते हैं आज क्या हुआ साहब आज हमारी काहिने अपना दूद कुदी पी लिया अरे तेरे सत्य अना zucchini जो कई हो गितने नहीं पार काझ बतार के खाने वाला राट करेड़ पिल्ली के बच्चों को जनम दिया, तु मिरे कान को कान खचुरे की तरह क्यों खाय जा रहा है, क्या, मैं कान खचुरा, अरे भाई, तुम्हें नहीं कह रहा हूँ, अब बोलो फोन क्यों किया है, बात यह है, आपकी दया से बहु हमेशा के लिए घर छोड़ के चली गई, द मजबन में खानी थी, हाँ, हाँ, अगर किसी नए घर में आग लगानी हो, तो फोन जरूर करना, हाँ, ओके, साहाब, हमारे घर की च्छट के ऊपर कच्रा जम क्या है, अबे उल्लू के पठ्थे, बहाँ कच्छा नहीं जमेगा, तो और क्या जमेगा, दुल्या भर की बेका विजए, विजए बेटा, विजए बेटा, क्या हो आच जाजा, हाँ, हाँ, मारे सुधा बेटी जीते, जी मारी जा रही है, जी, हाँ, अपने दुले मिया दूसरी शादी कर रहे है, और वक्ती मार तो ये है, कि शादी आजी है आए नमस्कार शिर्कंडिया ये बैठेए सब हो गिया या ठीक है महार सब ठीक है सब हो गिया ये बैठेए माया मुझा माफ कर दीजिये कियूं करर है ये शादी तो सुदा ने आपको कुछ नहीं बताया सब्सुर्ली की बुराई माइके में करना हमारे ख्वांदान की रीती नहीं है तो क्या पती को दोका देना आपके खानदान की रीत है क्या क्या उसने उसने मुझे दोका दिया है दोश किसका था आपकी बेहन का सर उठा के बाद करो आपकी बेहन ने इस सर को उठाने लायक रखा ही कहा है आपकी बेहन आपकी बेहन वो मेरी बहन थी आप तुम्हारी पत्नी है वो मेरी पत्नी नहीं वो एक बाजार वालत है क्या बोला तू? क्या बोला तू ने? अगर मेरी बहन के घले में तेरे नाम का मंगल सुत्र ना होता तो मैं तुझे अभी जिंदा जमीन में गार देता आप चाहे मुझे जमीन में गार दे या मेरे टुक्डे टुक्डे कर दे लेकिन मैंने जो कुछ भी कहा है वो एकदम सच है आपकी बेहन का किसी आदमी के साथ ना चाहे संबद है अगर तुमें इसकी बात पर यकीन नहीं है तो यह तस्वीर देखो देखो यही है वो जिसके साथ तुम्हारी बेहन ने अपना मुझाला किया था अब अब आपी बताईए क्या मैंने जो कुछ भी किया गलत किया मैं अपनी बेहन के बारे में एक भी गलत लबज नहीं सुन सकता मैंने खूद अपनी बेहन की उंगली पकड़कर उसे चलना सिखाया है लेकिन उसे गलत रास्ते पर चलना नहीं सिखाया मैं देवी मां से ज़दा अपनी बेहन पर भरुसा करता हूँ फिर भी फिर भी तुम लोगों की आखों पर से पर्दा हटाने के लिए मैं सचाई का पता लगाऊंगा कौन है वो जिसने मेरी बेहन के कोरे आचल पर फिचर मनने की कोशिश की है कौन है जिसने मेरी बेहन के सुक के संसार में शक की आग लगाई है उसके बाद उसके बाद तुम सब के सामने मैं अपनी बेहन की लाश उटाऊंगा तो तुम्हारी लाश के पास मटका भी मैं ही फोड़ूँगा याद रखना तो फिकर क्यों करती है तेरे पिछे पहार जैसे भाई जो खड़ा है उन्हेंने तुछ पर शक नहीं किया मुझ पर शक किया है मेरी परवरिष पर शक किया है भी मैंने कसम ख़य भैन जब तक तेरे माठे पर लगे दाख को मिटा कर असली गुनेगार का भाणा नहीं भूड़ देता अ मैं चाहिए इनकी सांस नहीं लूगा तो सरफ ही मांसे काम ले मुन्य बहिया बहिया उडो मत बहन मैंने तेरे पाउं पूछ का कन्यादान किया है रही हर्गिस तुझे उजणने नहीं दो लाए बहिया पुझे इनकी सांस जीज़ लूगा य हुझे बहुझे इनकी से लोगा लुझे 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 करें जो ते एक बात बताओ तुमने कभी अपने पिताजी से हमारे प्यार का जिकर किया है नहीं क्यों डर्ती हो क्या ऐसी कृई बात नहीं है मेरे खुशी में ही मेरे पिताजी की खुशी है अच्छा मेरा स्कूल ही मेरे पिताजी का स्कूल है I see same school हं क्यों बन कर दिया है बगवास बन कर चुटके मैं अपनी बेटी ज्योती के लिए एक अच्छे घर में रिष्टा तैय करने की सोच रहा हूँ ओ सब ठीक है भाईया लेकिन इसके बीच कोई लड़का ज्योती से प्यार करने लगा तो अरे ऐसी की तैसी ऐसे लड़की की हाँ मेरा एक स्कूल है उस स्कूल में हैड़ मास्टर से लेकर बेल मास्टर तक जो भी है वो सब कुछ मैं उस रामजादे को मैं कच्छा चबा जाओंगा तैब जी भावरे बोचाल आ गया अब अपनी बेहुता ख़बरों से ये मेरे गान के पर्देभा डालेगा लहो लोहार कटा डालेगा जीलने प्यादी प्यापजी प्यादी अब तुने जो भी अपनी सारी गली ख़बरे शुरादा, शुरादा, साबजी, अपने जोती बेबी पार्क में गलर्के के साथ लपक चपक करें, लपक चपक, वो इश्क कर रही है, इश्क, वो इश्क कर रही है, बादर चे, बादर चे, वो इश्क कर रही है, साबजी, पार्क में, वो इश्क कर रही है, साबजी, पार् बच गया, बच गया, इस गद्य का एक भी शप्त मुझे सुनाई नहीं दिया, इसकी आवाज की चोट से बचने के लिए ये सबसे अच्छा स्कूल है, पापा, अरे बेटी, बेटी, कार बिजवा कर तुम कॉलिज से पैदल क्यों आ रही हो, पापा, कार से आते जाते मैं बो चुटके, क्या है, मेरे दुश्मन के छोटे भाई की तस्वीर, मेरी बेटी की किताब में क्यों है, किताब में तस्वीर, हंड्रेट परसेंट, ये लवस्तुरी का चक्कर है भाईया, अच्छा, तो ये लड़ा मेरे स्कूल तोड़ना चाहता है, हेलो, हेलो कलेंट जी मैं शांती बोल रही हूँ, हाँ समझ गया, पर तुम इतनी गफराईय क्यों हो, अभी उस टूडियो वाले का फोन आया था, उसने कहा कि विजेव स्टाजमेल वाले लड़के को बुरी तरह से ढून रहा है, अच्छा, वो स्टूडियो वाले ने कुछ बताया तो नहीं, नहीं, उसने बताया तो नहीं, लेकिन विजेव से छोड़ेगा नहीं, उस लड़के को शहर से दूर फेश दो, अगर वो विजे के हाथ लग गया है न, तो हम कही कि नहीं रहेंगे, तुम घबराव मत, मा उस से बी, दूर, बहुत दूर बेश्टूंगा! एए, नहीं के यह बूँ! पर्लाशा नहीं! यहने एरेक्टा! 넵, Bürger… स Wei sicher hätten रαιका है. जल्दी जलो. क्या हुआ, क्या हुआ? यही है यही है, भईया, जिसनने मेरी सुखी संसार में सहर कोल दिया. अब पता चला मैंने तुझे क्यों पीटा बता। इससे बार-बार ताजमल का पता क्यों पुछता था और तेरी फोटो अरी मेरी बहन के आलमारी में कैसे आई मेरी फोटो और इनके आलमारी में अबेक किसी की दुनिया उजाडने के बाद मासुम बनने का नाटक करा रामजदे बता यह सब क्यों किया वरना तुझे अभी और इसी बग जमिन में कार दूँगा बता देखे मेरा विश्वास कीजिए मैं कुछ नहीं जानता पहले मेरी बात तो सुनिये प्लीज नौकरी के लिए गली गली भटकने वाले मुझको एक दिन एक साब में नौकरी तो नहीं दी एक काम जरूर दिया इस जोड़े को अच्छी तरह से पहचान लो जब भी ये घर से बाहर जाएंगे हम तुम्हें ख़बर करतेंगी तुम्हें छुपकर इनका पीछा करना होगा ये लड़की चाहे दो मिनिट के लिए ही इससे अलग हो तुम्हें जाकर सिर्फ से इतना पूछना होगा कि ताज महल को कौन सा रास्ता जाता है जी सर, मैं सपने बिभी में नहीं सोच सकता था कि मेरी जरुवत किसी की जिन्दगी बरबाद कर देगी कौन था वो जलील, जसना तुस्से यह काम करवाया कल्यान सिंग इशाल, ये, ये सब क्या है बहिया, जोती के बाप ने मुझे गुंडों से पिटवाया और तो हाद मादे खड़ा गा ये, ये जोती कौन है मैं और जोती, एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं जोती के बाप का नाम क्या है कल्यान सिंग ये, आरे तु शुकर कर उसका जानने लिया खपा लगा कर बारसर कर दिया अबे हो, चालपोर्ट मिन्हों तरह को देख लेंगा क्या हे, सवाल नहीं सवाल मैं करूँगा और जवाब तुम लोग दोगे तुम लोगी कल्यान सिंग के टट्टू होना जिन लोगोंने मेरे भाई को मारा था जिन ב quase चालपोर्ट चालपोर्ट ढ़रोर्ट दोर वार जिक Way ऑफ बेन जर झाल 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 नायक नहीं खल अरे क्या भाईया इतनी सारी बोरिया आपने स्कूल बंदर के राशन का दुकान खोल देगया बगवासंकर देखतो क्या है आहां देखता हूँ कौन है पेदू अरे अरे भाईया यह तो तुम्हारे स्कूल के विद्धर दिये है किसने की इनकी किहारत किसने की मैंने और मैं वो तुफान हूँ जो तुम्हारे स्वने की लंका को तहस नहिस कर डालेगा तुम ने बहुत बड़ी गलती की है गलती मैंने नहीं तुमने की है जो शेर के मुँए हाथ डाल दिया मैं चाहूं तो तुम्हारे जिसम को काट कर चील कवों को खिला दूँ लेकिन मैं ऐसा करूँगा नहीं क्योंकि मैं भी तुम्हें वैसे ही मिटाऊंगा जिस तरह तुमने मुझे मिटाने की कोशिश किये अच्छा इसमें कसूर किसका है तुम्हारा कसूर नमबर वन मेरी बहन जो अपने पती के घर सुख से रह रही थी तुमने उसके घर में आग लगा दी उसके पवित्र दमान पर दाग लगा कर उसको घर से बेखार कर दिया तुमने कसूर नमबर तो मेरा भाई जो तुम्हारी बेटी से प्यार करता है तुमने अपने अग्मियों से उसे जानवर की तरह पीटा फिर बोरी में डाल कर मेरे पास भेजा इसका जबाब है एक के बदले छे बोरिया नहीं ये मेरे बदले के जवाब नहीं है मेरा बदला तो बीच साल पुराना एक खाओ है जो तुम्हें और तुम्हारे बाप ने मेरे खानदान को दिया था जाद है तुम बाप बेटे ने मिलकर मेरे बाप के कले में कानून के फासी के फंदा डाल दिया था तुम लोगों के बज़े से तुम लोगों की बज़े से मेरी जिन्दगी का रुख बतल गया मैंने बात के मुँ में जाते वक्त आपने बात को ये बच्छ दिया था कि मैं तुम्हारे खांदान को कभी चैन्च से रहने नहीं दूगा तुम्हें जीने तो दूगा लेकिन तुम्हारी जिन्दगी जीने के काबिण नहीं होगी फिर DI China मुझे मालम हुआ कि तुम्हारी जान तो तुम्हारी बेहन और तुम्हारे भाई में अटकी हुई है अगर उन्हें मर तिया जाए तो तुम तो बेहने मारे ही मर चाओगे इसलिए सबसे पहले मैंने तुमारी बेहन की जिन्दगी से उसकी खुश्यों को नोच लिया और फिर तुमारे बाई के हूंटों से उसकी मुस्करहट को चीलिया तुम लोगों के जखमों को देखकर बहुत सकून मिलता है मुझे बहुत शानती मिलती है मुझे और उसी शान्ती के लिए मैं तुम लोगों को हमेशे जखन देता रहूंगा और फिर अपने पतले के नाखरों से उन्हें खुरेच खुरेच कर उन्हें लहुलुहान करता रहूंगा बस कल्यान सिंग अगर तुझे याद है कि तेरे बाप को क्यूं और कैसे सजा मिली थी तो तू भी अपने गुना गिनना शुरू कर दे तुम मेरे स्कूल को नहीं जानते हो मेरे स्कूल का नाम है राहू के तू विध्याले बुरा खतराक स्कूल है यह यहाँ कुछ भी सीधा नहीं होता सब उल्टा ही उल्टा पड़ता है मैं रिष्टे तोड़ता हूं जोड़ता रही हूं हाँ इसलिए अब ना तो तेरे भाई की शादी मेरी बेटी से होगी और नहीं अब तेरी बेहन का घर फिर से बसेगा बसेगा कलियान सिंग बसेगा मेरी बेहन का घर भी बसेगा और तेरी बेटी की शादी भी मेरे भाई से ही होगी मैं तेरी आखों के सामने मंगल सुत्र पहनमाऊंगा और तेरे ही हातों से उन्हें आशिरवाद भी दिलवाऊंगा शायद तुम्हें मेरे हरामी स्कूल का अंदासा नहीं है तु अपना ये हरामी स्कूल चलाता रहे क्योंकि जिस दिन मैं अपना स्कूल खुलूंगा न तेरा ये स्कूल बंद हो जाएगा और ये मेरा चालेंज है अब कर दो जाएगा थे अब होश्यार हो जाओ कल्यान सिंग तुमारी तवाई का खेल शुरू हो गया है पॉल रहा है तुमारा दुश्मन विजय क्यों किया है तुम्हें ये बताने के लिए कि तुम्हारी बेटी तुमारा स्कूल छोड़कर मेरे स्कूल में भरती हो गई है क्या यकिन नहीं तो नैशनल पाग में खूद अपनी आँखों से देख लो जब दिल तरसे बादल बरसे चाहत की हुई बरसा के सारी रात भीकते रहे के सारी रात भीकते रहे जब दिल तरसे बादल बरसे चाहत की हुई बरसा के सारी रात भीकते रहे के सारी रात भीकते रहे मेह की बहारे पहके नजारे उस पे शरारत सावन की रुतम सतानी धन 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 पानी उस पे महबत साजन की के शरम दिल जो आई तुम में ली जो अंग्लाय मन खाम लिया ते रहा के सारी रात भीकते रहे जब दिल तरसे बादल बरसे चाहत की हुई बरसा के सारी रात भीकते रहे किसारी नात देखे रहे गोरे गोरे तर्पी, चिकने बदर्पी, चोट लगी बॉझारों से मेरी धड़कन में दिल के चमन में प्यास जगी अंगारों से प्यास जगी अंगारों से प्यासी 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 जवानी हुई, ऐसी छीलपानी कोई चान न हुई क्या आवा किसारी रात भीक्त रहे किसारी रात भीक्त रहे चब दिल तर से बातल पर से चाहत की हुई परसा किसारी रात भीक्त रहे किसारी रात दीनके रहे क्रूप। है तक द्खा के अदर के रॉटा मेरा तृट कि यूव अचो फेनी और सी कि अची सुन लेकिन उसका अच्य में डुश्माइल के है उसका बाप मेरे बाप को रहें तक बेगुना बाप विद्न nessa स् fiance के और अनकी विगवतका रहे विन 19 कानून ने उन्हें फासी पर चड़ा दिया था, क्योंकि वे खूनी थे, मुझे खुशी है, मैंने उस घर से रिष्टा जोड़ा है, जिनकी रगुमी, इमानदारी और वफादारी का खून बह रहा है, अगर मैं शादी करूंगी तो सिर्फ विशाल से, वरना जिन्देगी भ पका समझछू ना, अगर आपको हमारी सत मंजूर होतो, मुझे आपकी सब शर्ट मंजूर है, यहां तक यहां तक अगर आप बरात को कल भी लाना चाहें, तो वह भी मुझे बजूर है, लेकिन आपको शादी कितनी जल्दी क्यों है, वो क्या है कि लड़की तो परायदन हो कि हुए पिछे इतना सच दचकेन शुहागन ओर्तों के साथ यहां क्यूआ रहा है लगता है इसके स्कूल में का यही तरीका है अपने वहुज्बन के बच्चा उसे स्लिट भू कर रहा है बूल रहो आपना स्कूल बन करके मेरे इंस्टिट्यूट में आजाओ किया grow तकर लेने की घंधनी रही क्या तरलन जी आप जानते हैं कि आपकी बेटी जोती और मेरा भाई विशाल एक दूस्यसे से प्यार करते हैं और मैं चाहता हूं कि मेरे भाई का बेटा मेरे ही घर में जनम ले ताकि कहीं ऐसा ना हो कि आपकी बेटी शादी से पहले जूट आप पता चला शादी कितनी जल्दी क्यों थी आपको अपको करना ही पड़ेगा क्योंकि मैंना स्कूल खोल दिया है और आज जो सबक पढ़ाया है उसका नतीजा आप अपने आखों से देख चुके हैं बेहतर तो यह होगा कि आप अपना स्कूल बंद कर दिजे और इस स्कूल में भरती हो जाईए वन्ना आगे बहुत पच्टाबा होगा भाया भाया मैं अभी भी बोलता है अपना स्कूल बंद कर दो पता नहीं साले का कौन सा स्कूल है लगता है तुमरा स्कूल उससे जीत नहीं सकता है तो फिर और कौन जीत सकता है पुराने पापियों की पाद्शाला वई पुड़े खड़ू सुस्ताद लोगी तुमें उस विजे पर विजे दिला सकते हैं अच्छा तो उनका अधापसा जनता है ये ग्रेट खलनायक हर खलनायक का अड़्डा और खड़्डा सब जानता है फॉलो माई इंस्टिट्यूट अच्छा वो केंशिंग साहब जिन्होंने बड़ी बड़ी पिक्च्रा में देवनांद अशोक कुमार राज कपूर तलेम कुमार की चुट्टी कर दी और प्रेम छोप्रा की बहुत सी पिक्च्रा में बहुत सी बस बने रहे हैं मैं आप लोगों की क्या खिद्मत कर सकता हूं बैठ सकते हैं हैं आप बड़ी सिंग साहब दरसल बात यह है कि मैं बहुत बड़ी मुसीबत नफस किया हूं एक शक्स है उसका नाम है विजे अपने आपको साला बहुत बड़ा हीरो समझता है आपने तो बड़ी बड़ी फिल्मों में खनायक जानी के विलन करूल किया हैं बड़ी बड़ी हीरो के च्छके छोड़ा दिये हैं बड़ा नाम है आपका फिल्म इंडस्ट्री में सारी दुनिया आपको जाती है मैं चाहता हूं क्या मुझे कुई ऐसा पैंतरा बताएं ऐसा पैंतरा बताएं कि मैं उस साली हीरो को हीरो से जीरो बना डालूं बस क्युआ है ना अप मेरा स्कुन्जारी है अब वाकुफ लोग कि अपक्राइब कर दो यह अपक्राइब कर दो कि इसकी जो जीप है उसके पईयों के नट बोल निकाल दो अपने अमर जाएगा यह तो आटो जुप का है जुप करें अब निया कि और जवाद दोटे नायक फूब एकले नायक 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 क्या वाद छुट जोड़े आज बड़ा खुश नज़र आ कर दो आपको नायक समझता था लेकिन मैं खलनायकूhearted लेकिन फिकिर इस बात की है आप मेरी करने करते द्रहटा कॉट असा पर अधान तीर कर दिया है तोने दल्एंटी मेर्ग तो हाँ आप बड़े अपने आपको शमझते थे आपको ये भी नहीं नाइंग जाए जीफ पर्षिंग शाब आपको वो नट बोल्ट वाला जो पैंतरा थे वो तो फेल हो गया वो तो हमरी किसमत अच्छी थी कि हम बाल बाल बच गए यह मेरा पैतरा फेल नहीं हुआ है तुम्हारा बेवकूफ भाई फेल हुआ है यह तो पैदाशी बेवकूफ है मालू मैं मालू मैं खेल अब मुझे की दूसरा पैंतरा बताईए वो जो कब वक्त बिचे है ना उसका भाई हाथ दोगा मेरी बेटी की पीछे परा है अगर दोनों ने शादी का अदमी दा तो मैं किसी को बूर दिखाने के काबल नहीं रहूँगा तुम्हे काम करो जी एक पिक्चर में मैं भी ऐसी बिपता में फस गया था मैं उसमें बहुत रईस आदमी था और मेरी बेटी एक गरीब निकमे आदमी से शादी करने पर तुली हुई थी तो मैंने सोचा क्या करें धूर गाउं में एक मेरे इश्तेदार थे मैं वहां गया और अपनी बेटी को साथ ले गया और वहां जाकर उसकी शादी कर दी तुम भी यही करो नेकिन आखिर में जीतता कौन है हीरो जैजाकार उसी की होती है ये बेवाकूफ लोग ये समझते क्यों नहीं ए मेरे दाटा मेरे जोती बेबी अरे मैं जोती का रिष्टा तैय करने के लिए एक दिन के लिए गाउं क्या गया सब के सब अपनी मर्जी के बादशाह हो गया जोती कब गई कहा गई कब आएगी किसी का बता नहीं आप खामका चिंता कर रहे हो भाया जी जोती आने के बाद सब कुछ बता देगी जोती आने के बाद खुद मता देगी ख़ता नारायक नालायक नहीं खल नायक हूं मैं सब्सक्राइब मंदर में शादी करें मैं नहीं बच गया मुझे बहुत काम है नायक नहीं खलन मैं नहीं जाओगा सब्सक्राइब अरे जल्दी करो बंच करो इनाचेब यह शादी नहीं होगी अरे मंगा सुत्रे डालो आये आये देख क्या रहो बफन कर दो नहारमजादों को यहीं पर अरे अरे जी के करें सब्सक्राइब मेरे दुस्वान को सलूट करें तुम लोग बेशक दढ़ ज़ाओ मैं सदेने मोला नहीं हूँ हम अब समझ मैं आया कल्याण सिंध मेरा स्कूल मैंने तेरी आखों के सामने तेरी बेटी को अपनी बहु बनाया मेरे भाई ने अपने हाथों से उसके गले में मंग सुत्र डाला अब मैं तेरे ही हाथों से अपनी बहन का उजड़ा हुआ घर बसाऊंगा लेकिन तब तक मैं क्या करूंगा किस कि स्कुल के दाव पेच तेरे पे इस्तमाल करूंगा यह समझ में नहीं आएगा तो स्रिप उल्लू की तरह आखे फार फार तर देखता रहेगा क्या विजे तुम्हारा इरादा क्या है कुछ मुझे भी तो बता चले कि तुम करना क्या चाहते हो तुमने अपने छोटे भाई की भी शादी करा दी उसका घर बसा दिया कुछ मेरे बारे में भी सोचा है तुमने अरे ऐसे क्या देख रहे हो इतनी खुबसूरत लड़की तुमारे सामने बठी और तुम ऐसे प्रुम प्रुम आए चुम्मा यार को पेते चुम्मा दिवाने जानी दे जानी दे जानी जानी दे आई तुझी ना शरम देखी का देखी का कोई जो देखी का कोई का भला क्या सनम झारा हुआ और धानी जानी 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 जान चर्का देखी समया Cand्स च्लिशने जानी में यारा क्या कम मनाई यो ना पहाने प्रणा, तु अपने दीवाने से, खोड़ी से मस्ति दिला, होटो के तैमाने से यो ना पहाने प्रणा, तु अपने दीवाने से, खोड़ी से मस्ति दिला, होटो के तैमाने से कैसा मेरा हाल है, कैसी बताओ तुझे चुमा चुमा प्यार को देते चुमा दिवाने चुमा चुमा प्यार को देते चुमा दिवाने जाने दे जाने दे जाने जा जाने दे आए तुझे न शरू देखी का देखी का कोई चुदेखी का प्यों का भला क्या सनौ अहाँ! तल में ठर्री तर दिखा का शोला पढ़कने लगा दिखा जो चलबाते रहा हो एमी तड़ अपने लगा एसी ना छीडो मुझी अर्मा मचल जाएंगे चुमा चुमा डार को तेते चुमा दिवाने चुमा चुमा डार को तेते चुमा दिवाने जाने दे जाने दे जाने जाने दिखाए तुझे ना शरण देखे का देखे का कोई जा देखे का पूगा भला क्या सनौ हिंदुस्तान में तो लोग अपने दामात के घर का पानी भी नहीं पीते हैं और तू अपनी बेटी की जले भी दिखा के पूरा का पूरा समंदर भी क्या हूं मैं तुझसे आखरी बार पूछता हूं मेरी शादी तेरी बेटी के साथ होगी या नहीं दामात जी मेरी बेटी पहले मौम की थी लेकिन अब वो पत्थर की हो चुकी है पादर लिल्ला मैं वो बला हूं जो पत्थर को भी मौम बना देता है मैं तेरी बेटी के साथ शादी भी रचाऊंगा और इसकी मांग में सिंदोर भी भरूँगा लेकिन मेरी बेटी तो कब से हो आटो वाले विजे की हो चुकी है विजे ये विजे कोन है वो वो तो एक आटो ड्रैवर है और मेरी बेटी उसे प्यार करती है ये बात तुमने में जिए पहले क्यों नहीं बोला पहले क्यों नहीं बोला लगता इस बुढ़े का मामला खत्म ये गया आटो कि च्टराइब कि चितराइब कर नो इस उसले एकानी तुर्टाइब कि तुने कि तुने कि तुने तुने दा में है यह है तुने कि नहीं है। लैला भी मजनु की हो क्या है प्लिय मजनु को नाइं भी राजा की हो चुकी थी मिली रांचा को चत्रा भी विजय की हो चुकी है मिलेगी विजय को नौई है में, में दाशू, मैंबागल नहीं हूँ में बागल नहीं हूँ दाशू, दाशू, Xiaoّ मैं बागल नहीं हूँ मैं माँ बनने वाली हूँ बहुत चैनल मुझे उनसे मिलवाओगे ना हाँ तुमने मुझे पर हाथ उठाया अभी तो सिर्फ हाथ उठाया है ज्यादा बात करोगी ना तो चांट से मारतों में तो में तुम बीच में मत बोलो तुम जानती हो इसने क्या क्या है मैंने जो तुमने किया है वो मैं यहां नहीं तुम्हारे बाप के पास जाकर बताउगा और तो नहीं पर नहीं है हो सकता है क्यों हो सकते बच्चे के जान को कोई खत्रा नहीं लेकिन मा के बारे में कुछ कह नहीं सकता चांसे जार 50-50 अब डॉक्टर साब कह रहे थे डनने की कोई बात नहीं नहीं भाईया मैंने डॉक्टर की सारी बाते सुन ली है मैं उनसे एक बार मिलना चाहती हूँ भाईया उनके मुझे सुनना चाहती हूँ कि मैं बेकसुर हूँ उनसे एक बार मिलाओगे न भाईया एक बार हाँ सुद्रा तु फिकर मत कर मैं आनिल को अभी लेकर आता हूँ डॉक्टर येस विजे कहा है अभी अभी अपनी बहन को एडमिट करके गया है बहन? हाँ, उसकी डिलिवरी होने वाली है सीरियस है, आपरेशन होने वाला है उस रूम में तंकिय डॉक्टर चीफ सर्जन भीमा ले चलो इन्हे लेट्स को फूर आपरेशन नहीं ये क्या कर रहा है डॉक्टर, विजे आये तो उससे कह देना कि चित्रा को लेके मेरे बास आजाए इन्हें तो उसकी बेहन का उपरेशन मैं कर दूगा, ठीक है अइज गो नहीं, मुझे हांसे बढ़ने चाही है मैं आपके हाथ चोड़ती हूँ नहीं, नहीं अच्शु चॉक्टर, ऀये सरुमने सरुमी दो ट कि अट ज Test झाल जोए बैर वगले कर दोर्णनिस परे ones Canada प्रुण छे यह उलधो ड़िखने प्रुण श्रुण गेला ब nedenosesे स tintंण जय को जहत lugत जार दहाँ जह संदधे भेले 30 पलन घ्र लाम प्रेंग स्झार्क जगले वाल... झाल स्थार्क स्ख़न स्प्राइब है घ्राइब जुटी बेटी, क्या हो बेटी? लो, संभालो अपनी बेटी को, आज ये तुम्हारी बेटी का और मेरा कोई रिस्ता नहीं, जा रहो मैं अरे दाबाद जी, एक मिनिट, क्या हुआ क्या? देखो कल्यान सिंग, जिस तरह तुम, एक नमबर के गुंडे हो, उसी तरह तुम्हारी बेटी, एक नमबर की बातारो रहत है चलो, चलो मैं मन तो के, मैं गुंडा हूँ लेकिन, मिनी बेटी तो अच्छी है, आगर हुआ क्या है? यह सवाल मुझ से ने कल्यान सिंग, अपनी बेटी से करो, वही तुम्हें बताएगी देख बेटी, मैं तो नहीं चाहता था, लेकिन फिर भी मैंने ये शादी कर दी क्योंकि तू इससे प्यार करती थी अब हुआ क्या है? पापा, इनको शेक है कि मैं किसी और से प्यार ने, बेगा जी, मेरी बेटी तो अगनी की तरह पुछतर है, लेकिन ये सब कैसे हुआ, क्या हुआ? पापा, एक दिन हम दोरों मंदीर गए थे, जब मैं अक्यली थी, एक लड़के ने आकर मुझसे ताज महल का रास्ता पुछा तू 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 क्या हुआ? हो सकता हुआ उसे ताज महल का रास्ता नहीं पता था, इसली ये पुछा होगा ऐसे एक बार नहीं हुआ, दो तीन बार हुआ तू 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 फिर क्या हुआ? सच मुछ उसे ताज महल का रास्ता मालूम नहीं होगा फिर उस ताज महल वाले लड़के की फोटो मेरी अलमारी में मिली पापा अब तो तुम्हें पता चल गया ना, कि तुम्हारी बेटी के उस लड़के के साथ में नाजाइस तालुकात थे हाँ, अब मैं साब संग्ज क्या हूँ, ये सारा नाटक तुम्हारी भाई का है मेरे भाई का? हाँ, नहले पे तहला मारने के लिए देखो Kaljyan Singh मेरे भाई को बीच में मत लाओ, और नहीं बता सकते हैं नहीं बता सकते हाँ, ठीक है मैं जा रहा हूँ पहरे, नहीं मेरे बात हो तो सुनेκαए नहीं हुआ हो, सब कुछ बताने के लिए तन्यार हूँ लेकिन एक वादा करना होगा आपको मेरे कुनाहों के सजा मेरी बेटी को नहीं दोगे ठीक है ठीक है वाद किया दरसल मैं ही वो कमीना कुट्ता इंसान हूँ जिसने तुमारी भोली भाली बेहन की जिंदगी में जहर कोल दिया वो ताज महल वाला लड़का और कोई नहीं था मेरा ही आदमी था मैंने उससे कहा था कि वो बार बार तुमारी बेहन से ताज महल का रास्ता पूछे ताके अनल को उस पर शक हो जाए अनल के शक को यकीन में बदलने के लिए मैंने ही उसकी फोटो तुमारी बेहन के इल्मारी में रखवाई थी जैसे ही अजन ने इस फोटो को देखा वो बुश्य से पागल हो गया और उसने तुमारी बेहन को तक्ते मार करकर से बाहर निकल दिया मैंने तुमसे कहा था ना कलियान सिंग कि मैं तुमारे स्कुल में घुसकर अपनी बेहन के आचल में लगे दाक को तुमसे ही मिखाऊंगा कैसा रहा मेरा स्कुल अब तुम अपना ये घटिया स्कुल बタ करके मेरे स्कुल में भर्ती हो जाओ अच्छा च्छा तो मारी पेटी पर शक्करना इसे घर से बाहर निकालना ये ये सब तुम लोगों का नाटिक था ये फरेब है, दोका है दोका फरेब तो तूने किया है मेरे साथ मेरे देवी जैसी पत्नी के खिलाफ मेरे दिल में शक का जहर फैला कर अपनी, अपनी मकारी और मेरा खुदगर्जी के लिए तु तु मेरी जिन्दकी से केल गया लाना थे तुछ पर बेटे अनिल मैं आपने की ये पर बहुत शनुन्दा हो लेकिन इसमें इसमें तेरे महाबाप भी तो शामिल है मुझे शर्माती आपको अपना महाबाप कहते हुए बेटे अदसे आदसे आपका मेरा रिष्टा टोड़ गया तोड़by AMT यह के हो गयाते सर्ब इसकी फिकर मत करो मिमा इस्पताल से सुदा को अठा कर ले गया है और उसे प्रिदाए बिलेगे जाने बिलेगे भी आरे वाले बहुत जाओ, मैं तो बीमस्भा को बार देगा, इसलिहां मंदर नहीं आँ चित्रा, महारते अच्छा हुआ जो तुम चित्रा को ने ले आए, चित्रा को, उपार लाओ, उपार, जल्दी नहीं तुम्हे रस्दाँ, टाट तुमा, याँ Aaaaaaayy! Neyi? Citta! I love youuuu! झाङ, झाङ, झाङ! Bıdum! Çorda merahat, çorda! Bici! Çorda merahat, at! झाल झाल लादोे से को खुझार। गालबों नाई आ द एमें लि Так कज दोगी पालबों अती पालबों गोट Memphis कि लुझा को झाल झाल तरकाइ्ण झाता स्कवавай मुछ झाता सक उमार वर फुट कर दो towards एिरेध जादा आए एजिए! चुलाद सwood फा इी हमार पहाद कर दो ए इिरे पहाद पहाद पुट ए... Agh! Ahh! Aaaaaaah! Ahh! Aaaaaaah! Puffa, puffa! Puffa, binli! Puffa, binli! Hayco! Yürü! Nuri! Dile bena! Dile! Ahh! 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 Yaaay! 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 Diutu! Yaaaallum! AAALLBB!!! Cetack Mary, safe Mary, cetack Mary! Cetack Delihe! Hب好吧!!! अजयाँ! सफ मेरी! जटा इस माइड! आजयाँ! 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 यह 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 यह! आजयाँ! आजयाँ! दो… आइ!! ब satis आयो, मुझे बचानो! मुझा बचानो!! व गया वज खिदा! हुआ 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 हुआ!! हुआ! चित्रा, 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 I love you चित्रा! ठालनोन झालनोंटैको